बबलू भाई, कल टोरेन्ट ऑफिस पर आप लोगों ने काफ़ी वहां पर विरोध प्रदर्शन किया और ताला भी लगाया। दरअसल पूरा मामला हुआ क्या था, क्यों ये आंदोलन किया गया?
देखो, बात ऐसी है कि कल चरनीपाड़ा में तकरीबन चार बजे से कुछ लाइट चली गई थी। वो केबल को वहाँ केबल का इशू था, केबल शॉर्ट हो गई थी। मैं तकरीबन साढ़े सात आठ बजे शमीम भाई को वहाँ के लो, मकामी लोगों ने फ़ोन किया कि, कि केबल का इशू, हमारे वहाँ लाइट गई है, बहुत टाइम से लाइट लाइट नहीं है। तो शमीम भाई ने जय पांड्या को फ़ोन लगाया, जय पांड्या ने टेक्नीशियन लोग को भेजा, पर टेक्नीशियन लोग आए, बताए कि केबल फॉल्ट है, तो उन लोग ने वहाँ केबल को खोद के केबल साइड में निकाल के रखे। उसके बाद फिर दूसरा कोई डिपार्टमेंट गया, समीर पठान बोल के कोई एम एस सी बी का अधिकारी था या कोई ऑफिसर था, वो आया, उसने कुछ बदतमीजी से बात किया। तो उसी टाइम शमीम भाई ने हमारे नेता डॉक्टर jitendra awhad साहब को लाइन पे लेके, जय पांड्या को लाइन पे लेके, जय पांड्या ने बोला तकरीबन मैं एक आध घंटे में ये सब काम हो जाएगा। मगर ये काम न होते हुए भी रात के साढ़े तीन बजे के वहाँ के मकामी लोगों को लाइट नहीं मिली। उस वक्त शमीम खान हमारे kalwa mumbra विधानसभा के अध्यक्ष जग रहे थे, हमारे लाडले नेता हमारे आमदार डॉक्टर jitendra awhad साहब भी जग रहे थे और वहाँ के मकामी कुछ लोग वो भी फ़ोन पे थे। मगर लाइट रात में कुछ साढ़े तीन से साढ़े पाँच बजे दो घंटा आई, फिर से लाइट चली गई। उस दरमियान लाइट जाई, उसके बाद बारह साढ़े बारह का एक बड़ा हादसा हो गया। वहाँ की कोई लेडी जो डायलिसिस के ऊपर थी उसका देहांत हो गया, इंतकाल हो गया। तो ये गुस्सा है ना, बहुत दिनों से हमारे kalwa mumbra विधानसभा के अध्यक्ष दिलों में भरा हुआ था। वो कल गुस्सा वो आंदोलन का रूप इख्तियार कर लिया।
अच्छा, ये बताइए, जो लेडीज़ का बताया जा रहा है इंतकाल हो गया, डायलिसिस पे थी, तो वो किसी हॉस्पिटल में थी या घर पे डायलिसिस होता?
नहीं, वो घर, वो लेडीज जो थी वो घर में ही डायलिसिस कर, कर रही थी और उनकी माली हालात अल्लाह ही बेहतर जानता है, बहुत
मतलब नाजुक थी।
मजबूत नहीं होगी या उतनी वो म, म, लोग नहीं हो गए, तो उस हिसाब से घर में ही चल रहा था। और उसी दरमियान वो औरत का लाइट नहीं होने का डेथ हो गया। तो वहाँ की मकामी लोगों ने फिर हमारे वहाँ के नगर सेवक है रेहान पितालाला, उन्हें उनको मिले, उनको साथ में लेके शमीम भाई के बोले, शमीम भाई फिर उस पर एकदम गुस्सा हो गए, बोले चलो आप तो बोले टोरेंट से आर पार की लड़ाई करना ही पड़ेगी। तो ये सब जो गुस्सा था उस दरमियान फूटा और ये जो आंदोलन का रूप अख्तियार कर लिया।
अच्छा, ये आंदोलन तो हुआ, आ, लोगों का ऐसा भी कहना है कि एनसीपी की जो है मुम्ब्रा में थोड़ी नैया डगमग है, इस वजह से ये लोग जो है एक दिखावे के लिए कहें या फिर जिस तरह से एक एम आई एम पार्टी के जो नेता हैं उन्होंने कहा कि नौटंकी की गई है, तो इसको लेकर क्या कहेंगे आप?
देखिए, मुंगेरी लाल के हसीन सपने, आने वाला वक्त ही बताएगा कि एनसीपी की नैया डूब रही है क्या तैर रही है। हम आज भी मुम्ब्रा में ऐसी मजबूत है और इंशाअल्लाह ताला ऐसी मजबूत रहेंगे। हमारे बड़े भाई हमारे सैयद अशरफ साहब, हमारे kalwa mumbra विधानसभा के अध्यक्ष हमारे शमीम खान साहब, उसके बाद हमारे विरोधी पक्ष नेता और डैशिंग नगर सेवक शानू पठान, हमारे बाकी सारे नगर सेवक, हमारे संगठन के सभी कार्यकर्ता मजबूत हैं। ये सब बोलने की बातें हैं और कोई नौटंकी के करने की ज़रूरत नहीं है। हम डॉक्टर jitendra awhad साहब के कार्यकर्ता हैं और डंके की चोट पे कोई काम करते हैं, कोई आंदोलन करते हैं, भले पुलिस भी आवे और कोई गुनाह से हम हमारे पे केस बन गया तो हम डरने वाले नहीं हैं। वहाँ कल हम आंदोलन करने पहुँचे थे, उस भी वही वक्त पुलिस खड़ी थी। आप पत्रकार लोगों से आप जानकारी ले लिए, वहाँ पिंजरा खड़ा था, पुलिस खड़ी थी, P I, A P I, police, ladies police सब खड़ी थी, मगर हम डगमगाए नहीं। हम मुम्ब्रा के आवाम के लिए रास्ते पे आएंगे और आते रहेंगे। जब मुम्ब्रा के लोगों की, जब विकास की, लोगों की लोगों की तकलीफ की बात होगी तो हम न केस से डरेंगे ना आंदोलन करने से डरेंगे। और यही जो आंदोलन हुआ इसका उग्र रूप कल देखा गया। हमारे वो बम्बई कॉलोनी के नेता बोलते हैं कि नौटंकी कर रहे हैं। अरे ऑफिस में बैठ के नेतागिरी नहीं होती है, आपको रोड पे उतरना पड़ता है। मेमोरेंडम आप देने जाते हो तो पुलिस को देख के भाग जाते हो, ऐसा नहीं होगा। आपको रास्ते पे उतर के लोगों के लिए लड़ाई लड़ना पड़ेगी, पुलिस को देख के भागने का नहीं, केस खाना पड़ेगा। हम jitendra awhad साहब के कार्यकर्ता है, डंके की चोट पे बोलते हैं, हम डरने वालों में से नहीं है और पुलिस को देख के भागने वालों में से नहीं है।
अच्छा, इसके अलावा मुम्ब्रा के किसी एक नेता ने यह भी कहा है कि जो है kalwa mumbra के जो विधायक हैं उन्हें भगवा चड्ढी कहा है।
अरे हमारे जो नेता है डॉक्टर jitendra awhad साहब का, हिंदुस्तान के दस नेताओं में सेकुलर में उनका एक नाम आता है। वो सेकुलर में उनके कोई आँच आने और कोई क्वेश्चन मार्क करने से वो भगवी चड्डी कोई बोले से वो भगवी चड्डी नहीं, वो सेकुलर है, आज भी है, कल भी थे, आगे भी रहेंगे। अरे वो जिसकी बात कर रहे हैं, अरे वो जिसके नेता की नेता की बात करे, उनने तो खुद गद्दारी की है। अरे आज पूरे महाराष्ट्र में लव जिहाद, जिहाद लैंड बोल के जितने महाराष्ट्र में आंदोलन हो रहे हैं उस पर वो क्यों चुप है? आज हमारे हाजी मलंग दरगाह शरीफ पे जाके वो आरती करते हैं, उस पर तो अब कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है। अरे जिनके वो बात, वो आप मुख्यमंत्री बोलते हो थाना जिला के, आप थाना थाना में आप रहते हो ना, वही आपके जो पुराने दोस्त थे उसके उनकी लड़की उनकी दामाद पे गोली से मारने की धमकी दी जाती है, आपकी कहाँ गई संवेदनशील? उस पर आप वो अधिकारी पे कार्रवाई करने आप डर रहे हो?
ऐसा कैसा होगा? ये नहीं चलेगा मुख्तार साहब, आपको इस पे कानूनी कार्रवाई करना पड़ेगी, वो अधिकारी पे कानूनी कार्रवाई करना पड़ेगी और आप जल्द कार्रवाई कार्रवाई करेंगे, हम आपसे उम्मीद रखते हैं।
अच्छा, विधायक jitendra awhad का कहना था कि जब से टोरेंट आई है मुम्ब्रा शहर के जो है काफ़ी हालात सुधरे हैं, बेहतर हुआ है, लेकिन जिस तरह से देखा गया कि लाइट इतने देर तक गायब रही, काफ़ी हंगामा हुआ, तो आपको क्या लगता है कि किस तरह से जो है बिजली व्यवस्था की जो है सुधार हुई है?
देखो, हमारे नेता ने जो कहा है वो बात एकदम सही है, क्योंकि पहले जो लाइट का फ्लक्चुएशन था, जो लोड शेडिंग थी, जो लोड जाती थी, लाइट जाती थी, अब काफ़ी हद तक वो कम हुआ है। पहले जो बोल रहे ना बच्चे डिग्री हुई है, डॉक्टर एम बी बी एस बने, साहब ने जो बहुत सारे आंकड़े गिनाए, वो जाहिर सी बात है जो बच्चे पढ़ रहे थे उनको पढ़ने में तकलीफ होती थी, लोड शेडिंग आती थी, किसके घर में इन्वर्टर रहता था, किसके घर में इन्वर्टर नहीं रहता था। मगर आज लाइट की लोड शेडिंग कम होने की वजह से आज उन बच्चों को पढ़ाई करने में, कंप्यूटर चलाने में, पढ़ाई अच्छी तरीके से अच्छे से एग्जाम देने में कोई तकलीफ नहीं हो रही है। तो एक अच्छी बात है ये मुम्ब्रा वालों के लिए। जो लाइट की बात थी, जो लाइट गई थी वो कोई केबल फॉल्ट का वजह था, उस दरमियान केबल वो चेंज करने में वक्त निकला, वक्त हुआ, वो वक्त का गुस्सा, वो आंदोलन का उग्र रूप उस दिन ले लिया। और मैं आपको बता दूं, किसी नेता ने कहा है कि सौ करोड़ रुपए लेके आए जब एम एस ई बी थी, आपको नहीं पता, अब उस बारे में आप बेहतर है कि न बात करें तो बेहतर रहेगा। आपको सौ करोड़ में जब आप लेके आए थे ना, उसमें साठ करोड़ में सब स्टेशन गोटेघर में बना था, आप जाके इंक्वायरी कर लो। और बाकी चालीस करोड़ रुपया इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम हुआ था, उसमें ट्रांसफार्मर आ गए, बक्स बार आ गई, केबल आ गई। हम बहुत सारे सोसाइटियों में हमारे नगर सेवकों ने, हमारे कार्यकर्ताओं ने, हमारे पर्सनल अवार्ड साहब ने और हमारी भाभी रुता रुता भाभी ने लोगों को सोसाइटियों के फोन जाते थे तो उस टाइम ने फ्री में केबल मुहैया कराई सबको। हम यहाँ तक के बोल लगे कि चोट पे बोलते कहीं कहीं मस्जिदों को भी हमने जब केबल जली तो बक्स बार से लेके मस्जिद बिल्डिंग तक है, मस्जिद तक है, हमने एक सौ बीस की, नब्बे की, दो सौ, एक सौ अस्सी की केबल फ्री में दी है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम हुआ था, उसी के लिए पैसा आया था।
अच्छा, जिस तरह से आंदोलन हुआ तो कुछ मांगे भी आप लोगों की तरफ से की गई थी, तो क्या क्या मांगे थी, क्या चीज़ पे आप लोगों का ये आंदोलन खत्म हुआ?
देखो, कल बहुत अच्छी बात थी, शमीम हमारे kalwa mumbra विधानसभा अध्यक्ष ने जो कल आंदोलन किया, उससे मुम्ब्रा को, आवाम को भी राहत देने की बहुत अच्छी से कोशिश की गई और इंशाअल्लाह ताला उसका इफेक्ट आने वाले कुछ दिनों में दिखेगा।
एक में हमारे जो पीडी का जो मसला था, जो पीडी का M S M S C D C L का जो पुराना बकाया है वो आज भी इंटरेस्ट के साथ में टोरेंट ली जा रही ले रही है। वो हम वो इश्यू को लेके बैठे थे कि वो जो टोरेंट का पीडी का जो मसला है उसको ख़त्म किया जाए और टोरेंट का कोई अधिकारी जो एम I D C L का आप टोरेंट के जो आप उगरानी कर रहे हो, उसकी जो रिकवरी कर रहे हो, उसका अधिकारी को बैठे वो रिकवरी भी वो उसका वो डिसीजन ले, वो आप जब तक एम I D C L का वो पीडी का पैसा वसूल न करे। एक हमारे इशू था। उसके बाद दूसरा इशू था कि मीटर इशू करने का, नए जो मीटर लगाने वाली बात थी कि जिसकी पीडी बाकी रहती थी उसको अब नया मीटर नहीं देते थे। तो उस दरमियान क्या होता था कि मीटर के बिल अपने पैसे तो भर दिए मगर मीटर नहीं मिलता था। तो उस दरमियान दो तीन महीना गैप होने की वजह से टोरेंट के अधिकारी वो घर पे रेड गिरते थे, विजिलेंस डिपार्टमेंट जाते थी, उस पर केस हो जाता था। उस केस के ऊपर जब उसका वहाँ चोरी पकड़ी जाती थी तो पूरा घर पे सर्वे करने के बाद, पूरे घर के सर्वे करने के बाद उसके ऊपर आपको पेनल्टी लगती थी, एक साल की पेनल्टी, उसके बाद फिर रिकवरी दो ढाई करोड़ दो ढाई लाख रुपए का और पेनल्टी आती थी। वो गरीब आदमी कहाँ से भरेगा? एक इशू था, एक ख़त्म किया जाए। ये दो तीन इश्यू के लेके ही ये मसला था। तो कल हमारे टोरेंट के जो जी एम से जनरल सेक्रेटरी है चेला रवानी साहब ने ये इशू को उन्होंने बोले हम डिस्कशन करके जल्द जल्द ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। वो बाकी बाकी सब बातें कल न्यूज़ में आई है और उन्होंने खुद कही है पत्रकारों के सामने।